सोन का मतलब होता है सुरंग, लंबा टर्नल, लेकिन लोग कहते हैं सोने का सत्ता आया खजाना जानकर तो सामने वाली जंगला से तोप लगाकर तोड़ना चाहा, लूटना था। ये मंत्र लिपि जो देख रहे थे, टीवी चैनल पर भी प्रचार चल रहा, ये मंत्र का नाम था करेंगे आप लोग भी दरवाजा खुल जाएगा। लेकिन भगवान की महिमा इस मंत्र की पढ़ाई गया है, कुछ इस दीवार पे, कुछ इस दीवार पे, कुछ गेट के पास। इसकी पढ़ाई आज तक नहीं किया गया। ये शंख लिपि के नाम से। धर्म से दो धर्मों को मानने लगे थे, दिगंबर और श्वेतांबर। जैसे में 23वें तीर्थंकर पारसनाथ, ये भगवान अजीतनाथ।
हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। प्रेमराज ब्लॉग्स में आप लोग का स्वागत है। तो आज हम आ चुके हैं राजगीर में, और राजगीर में हमारे सामने आप देख पा रहे होंगे स्वर्ण गुफा। तो लेकर के चलते हैं, आपको दिखाते हैं स्वर्ण गुफा। बने रहिए हमारे साथ। और गाड़ी हम लोग यहाँ पे पार्किंग में लगा चुके हैं, 20 रुपये यहाँ का पार्किंग है। और यहाँ पे बहुत सारा बंदर घूम रहा है जिसको आप चना वगैरह खिला सकते हैं। देख रहे हैं गाड़ी पे चढ़ा हुआ है एक, देखिए इधर भी है, बहुत सारा बंदर है यहाँ पे। यहाँ से प्रवेश द्वार है, यहाँ सोन भंडार लिखा भी हुआ है। कहा जाता है कि इसके अंदर सोना का भंडार पड़ा हुआ है। और देखिए इधर भी बंदर बैठा हुआ है। इधर इसमें तोप वगैरह मार करके भी अंग्रेज के द्वारा खजाना को निकालने का कोशिश किया गया था, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। चलिए कुछ जानकारी लेते हैं अंदर यहाँ पे जाके। देख पा रहे दोस्तों, यही है
बाहर में ही पहले विजिट करते थे, अंदर पीकू होगा, इधर आ जाए।
स्वर्ण भंडार का जो है प्रवेश द्वार, यहीं से है। और यहाँ पे एक सुराग दिया हुआ है, जहाँ तक मुझे पता है यहाँ पे तोप लगा करके फायर किया गया था।
आप लोग को सभी को नमस्कार देते। आप लोग जिस ऐतिहासिक जगह को देखने आए हैं, ये जगह का नाम बोला जाता है सोन भंडार।
देखिए भैया इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं।
सोन का मतलब होता है सुरंग, लंबा टर्नल, लेकिन लोग कहते हैं सोना का भंडार है। सोना का भंडार रहता तो अंग्रेज सरकार इतना बेवकूफ नहीं था। गया से कोडरमा रेलवे लाइन बिछाया, 7 पहाड़ काट कर बम्बे बिछाया, तो ये पहाड़ काटने में क्या था? तो ये है क्या? ये सुरंगों का भंडार है, जैन मुनियों का साधना गृह है। तो इसी गुफा के भीतर में यहाँ से जहाँ से आपका गर्म पानी कुंड का झरना बह रहा बाबू, उसी की जस्ट बगल से 565 सीढ़ी चढ़कर जब ऊपर जाइएगा तो एक व्यवहार गिरी पर्वत है। उसी व्यवहार गिरी पर्वत के जस्ट बगल में सप्तर्णी गुफा और बेपली गुफा है। तो जब भगवान बुद्ध को कुशीनगर में मृत्यु हुआ था तो 3 महीने के बाद उसी गुफा के प्रांगण में 500 बौद्ध भिक्षुओं के साथ प्रथम बौद्ध सम्मेलन समिति सभा मीटिंग किया गया था और बौद्धों का पवित्र पुस्तक लिखा गया था, शुभ पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म, मतलब त्रिपिटक की रचना मुनि कश्यप जी के द्वारा किया गया था। तो उन गुफाओं से लेकर इन गुफाओं का अंडरग्राउंड संबंध रास्ता बताया गया है। तो मैं भीतर लेके चलूंगा, दरवाजा जहां पर है, आएंगे।
चलिए अंदर की ओर लेकर के चलते हैं भैया।
ये दरवाजा प्राचीन जमाने से बंद है और इसी दरवाजा के पीछे जैन मुनि गौतम स्वामी तपस्या करते थे। तो राजा बिंबिसार का बेटा अजातशत्रु पैसे के लालच में अपना पिता को झूले वाली कारागार में बंदी बनाकर तड़पा तड़पा कर मार डाले थे। उनकी पत्नी रानी कौशल्या ने गुस्से में आकर सारा धन संपत्ति इसी गुफा के भीतर में जैन मुनि गौतम स्वामी को दान दे दिए थे। वो तो साधु थे, उनको धन का जरूरत नहीं था। वो अपने तपस्या के बल पे पत्थरों की चट्टानों से दरवाजा को ब्लॉक कर दिया गया। तो जब अंग्रेज का सत्ता आया खजाना जानकर, तो सामने वाली जंगला से तोप लगाकर तोड़ना चाहा, लूटना चाहा, लेकिन टूटा नहीं, काला दाग होकर रह गया। उसी समय भारत का प्रथम वैज्ञानिक डॉक्टर जगदीश चंद्र बसु ने जब गर्म पानी को रिसर्च किया तो ऐसा पता चला कि इस पहाड़ के भीतर में काफी विस्फोटक पदार्थ है, जैसे लोहा, गंधक, आयरन, सल्फर की मात्रा है। अगर इसे छोटा डायनामाइट से तोड़ा जाए तो टूट जाता, कोई बड़ी बात नहीं था। लेकिन ज्वालामुखी फटता बाबू तो आग लगने की भय थी और गर्म पानी का झरना बंद होने का उम्मीद था। इसी निर्भय के कारण ब्रिटिश गवर्नमेंट 1954 में ऐसा पारित किया गया कि जो धर्मस्थल को नष्ट करेंगे उसे कड़ी से कड़ी सजा मिलेगा, नहीं तो 5000 रुपया का जुर्माना देना पड़ेगा। इसी निर्भय के कारण भारत सरकार इसे राज का राज रख दिया और एक दीवार पर मंत्र लिख दिया। आएंगे। ये मंत्र लिपि जो देख रहे थे, ये टीवी चैनल पर भी प्रचार चल रहा, ये मंत्र का नाम था शंख लिपि, कि जो भी व्यक्ति मंत्र को अध्ययन करेंगे आप रूपी दरवाजा खुल जाएगा। लेकिन भगवान की महिमा इस मंत्र की पढ़ाई नहीं हुआ, क्योंकि नालंदा की द्वितीय विश्वविद्यालय में 3 बड़ी लाइब्रेरी थी, रत्न सागर, रत्न रंजन, रत्न उदधि। इसे 1199 में जब अलाउद्दीन बख्तियार खिलजी का आक्रमण हुआ, उसी आक्रमण में सारी लाइब्रेरी में आग लगा दिया गया, जो 6 माह तक इसकी पुस्तक जलते रहा। इसी कारण से खुल सिम सिम वन सिम सिम का चाली बाबा 80 चौर का कहानी रह गया। इधर आएंगे,
दोनों गड्ढे से सारी पुत्रानों का प्रतिमा मिला जो नालंदा म्यूजियम में सरकार द्वारा।
ये जो प्रतिमा देख रहे हैं, जब जैन धर्म का साधना के लिए हुआ तो दीवार काटकर 24वें तीर्थंकर भगवान महावीर स्वामी का प्रतिमा बनाया गया।
प्रतिमा टच करके बात
माथे का सिंह, बॉडी का सिंह, पैर धर्मचक्र और शेर का निशान। नीचे गड्ढे से तीसरे तीर्थंकर पारसनाथ और नेमीनाथ का प्रतिमा मिला, लेकिन दोनों प्रतिमा धातु का था। जब से मूर्ति चोरी होना प्रारंभ हो गया, इसे निकालकर नालंदा म्यूजियम में रखा गया। बाहर आएंगे, बाहर चलेंगे बाबू।
देख पा रहे हैं दोस्तों, यही थी पूरी जानकारी यहाँ की। भैया बाहर लेकर के जा रहे हैं, देखते हैं हम बाहर के क्या जानकारी मिलती है।
इधर आ जाएंगे सर। ये मंत्र लिपि जो देख रहे हैं श्रीमान, ये पढ़ा जा चुका है। ये संस्कृत पाली मिक्स है, इसे संस्कृत में अनुवाद किया गया है। निर्माणा लाभाय तपस्य योगे शुभ गुहे अरहर प्रतिमा प्रतिशते आचार्य मुनि भैरव देव 3rd% AD। इसके क्लियर से निकलता है कि राजा बिंबिसार का बेटा अजातशत्रु राज किया, अजातशत्रु का बेटा उदयन। यहाँ से राजधानी उठाकर पाटलिपुत्रा में बसा दिया गया, तो कालांतर में जगह खाली पड़ गया। यानी 1700 साल पूर्व मुनि भैरव देव साधु ने पहाड़ काटकर दो गुफाओं का निर्माण किया, एक पश्चिमी गुफा और इसकी बगल में पूर्वी गुफा। दोनों गुफाओं से तीर्थंकरों का प्रतिमा मिला। उसी तीर्थंकरों में 23वें तीर्थंकर, इनके माथे पर 7 फंड का निशान था जो अलाउद्दीन बख्तियार खिलजी ने नष्ट किया। ऊपर भाग कड़ी का निशान, लेफ्ट राइट साइड पिलर, ये छज्जेदार मंडप था जो सभा मीटिंग होता था, लेकिन 1934 की बिहार भूकंप में टूट गया। तो भारत सरकार सुरक्षा हेतु ईंट, प्लास्टर, चूना और पेरिस से इसे मरम्मत किया गया। इधर आएंगे,
नहीं है अंधेरा।
ये जो देख रहे हैं बाबू, जैसे देखने में लग रहा है आपका अशोक चक्र, लेकिन ये जैन धर्म चक्र है।
অশোক, হ্যাঁ, অশোক চক্র।
अशोक चक्र में 24 तिलियां होते हैं, जैन धर्म चक्र में 32 तिलियां होते हैं। एक नारी का फिगर पूजे के हाथ में थाल लेकर किसी मंदिर की ओर प्रतिदिन पूजा करने के लिए जा रही थी। कुछ लिपि ऊपर भी पाया गया है, कुछ इस दीवार पे, कुछ इस दीवार पे, कुछ गेट के पास। इसकी पढ़ाई आज तक नहीं किया गया। ये शंख लिपि के नाम से जाना जाता है। तो इसकी बगल वाली गुफा में लेके चलेंगे जहां पर जैन तीर्थंकरों, बौद्ध तीर्थंकरों का प्रतिमा पाया गया। तो ये गुफा जो देख रहे हैं श्रीमान, पूर्वी गुफा, ये जंगल झाड़ी मिट्टी नालंदा की तराई जैसा ढका हुआ था। तो नालंदा का दो स्टूडेंट थे, फाहियान होन्सन। होन्सन साहब जब इसे रिसर्च किया 1905 में, तो डबल स्टोरी मिला, एक पत्थर का और इसके ऊपर में ईंटे का, दोनों ढका हुआ था। लेकिन 1934 की बिहार भूकंप में टूट गया। तो भारत सरकार सुरक्षा हेतु जब इसकी पत्थर बाहर किया गया तो ऊपर से एक गरुड़ भगवान विष्णु का भी प्रतिमा मिला, उसे निकालकर नालंदा म्यूजियम की संग्रहालय में रखा गया। कुछ शंख आकार का लिपि बाहर में भी पाया गया बाबू, इसकी भी आज तक पढ़ाई नहीं किया गया। आइए इधर आ जाए। ये दीवार पर तीर्थंकरों का जो प्रतिमा देख रहे हैं श्रीमान, तो जैन धर्म गुप्ता काल पीरियड में एक धर्म से दो धर्मों को मानने लगे थे, दिगंबर और श्वेतांबर। जैसे में 23वें तीर्थंकर पारसनाथ, ये भगवान अजीतनाथ, ये भगवान बुद्ध का माता का नाम था महामाया। उनको रात्रि में स्वप्न हुआ सफेद तारा और सफेद हाथी छह दांत वाले, कि जो मेरा संतान पैदा लेगा, आज्ञाकारी और शिक्षित लेगा। तो भगवान बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ, तो 7 कदम कमल का फूल पर चलने लगा। उनकी माता मृत हो गए। जब भगवान बोधगया में बौद्ध वृक्ष के पास तपस्या किए थे, उनका भी बनाया गया, लेकिन अलाउद्दीन बख्तियार खिलजी ने सारी प्रतिमाओं को नष्ट कर दिया गया। तो आपका पुराना राजगीर बसाया गया बस स्टैंड के पास, जो अजातशत्रु किला मैदान के नाम से जाना जाता है। तो राजगीर का ओल्ड नाम बोला गया गिरिवर्ज। गिरी का मतलब होता है पहाड़, वर्ष वासी। तो राजगीर पांच पर्वतों से घिरा हुआ है, जैसे में विपलाचल, रत्नागिरी, उदयगिरी, सोनागिरी और वैभारगिरी की नगरी में ये सोन भंडार बसा हुआ है। ये सुरंगों का भंडार है, जैन मुनियों का साधनागिरी है। मेरा नाम हुआ रविशंकर उपाध्याय, टूरिस्ट गाइड राजगीर। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।
देखा दोस्तों, भाई ने बहुत बढ़िया नॉलेज दिया यहाँ पे, गाइड के रूप में है और बहुत अच्छा लगा। इधर आ जाइए थोड़ा सा लाइट में। और आप यहीं के हैं?
रुक जाइएगा अभी थोड़ा 2 मिनट।
आप यहीं के हैं?
जी सर।
तो इतना जो इन्फॉर्मेशन देते हैं ये क्या सरकार की तरफ से आपको मिलती है फिर कुछ
नहीं सर, कुछ नहीं मिलता है सर, आप लोग की तरफ से मिलता है हाकिम बस।
सेवा जो मिलता है यहाँ से, बस यही है।
जी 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 हाकिम, सरकार से मिलता तो इतना
चलिए, बहुत बढ़िया इन्फॉर्मेशन दिया, बढ़िया मेहनत की।
बताइए।
तो देखा दोस्तों, स्वर्ण भंडार का ये पूरा स्टोरी था जो आपने सुना। I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा है तो चैनल पे जाइए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए, ऐसे ऐसे वीडियो से जुड़े रहिए। पूरा राजगीर का टूर आपको 1 बाय 1 मिल रहा है। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छा लग रहा हो। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर अगले नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए गुड बाय।